जिसने दिल्ली की जवाहिला नहरू युनिवरस्टी को देश विरोधी ताकतों का अड़ा करार दिया है संग की तो दिल्ली की जे अन्यू युनिवरस्टी को आरसेस यानी रास्ट स्वयम सेवक संग ने देश विरोधी ताकतों का अड़ा करार दिया है संग के मुकपत्र पांजन्य में दरार का गर नाम से लिखे गए आरिटिकल में जे एन यू को नकसली गतिविदियों का सेंटर पॉइंट बताया गया है मैगजीन के मताबिक जे एन यू में एक बड़ी देश विरोधी लॉबी तयार हो चुकी है जो देश को तोड़ने में लगी है मैक जीन के मुताबिक JNU का स्टुडेंट यूनियन नकसल समर्थक है इसके मुताबिक JNU ऐसी जगाए है जहां रास्टवाद को अपराद कहा जाता है और इंडियन कल्चर को गलत धंग से पेश किया जाता है यहां आम बात है यहां कश्मीर से सेना को हटाने का समर्थन होता है यहां के लोग देश के खिलाफ होने वाले कामों का समर्थन करते हैं आर्टिकल में ये भी कहा गया है कि JNU में धर्म परिवर्तन कराने का काम चल रहा है I mean that's an understatement, I think it's not only influenced by left-wing extremism of the Naxalites but there's LTT people there, there are Jihadi people there, there are all kinds of anti-national elements, it's full of them many of them are in the faculty and that is why when I was informally sounded I said I can't clean up the place unless certain basic things have to be done, in my opinion like American universities like the Ivy League universities these well-known universities, we must have a police station inside the campus and since the people are mostly extremists and terrorist minded people in the JNU in good measure therefore I think what we need to post is either a CRP police station or a BSF police station